नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज GIC प्रवक्ता इतिहास प्रैक्टिस सेट 27 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला वीडियो देखना चाहते हैं प्रैक्टिस सेट 26 तक, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास के नाम से, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो वहाँ से भी देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसके अलावा एक और आवश्यक सूचना, अभी तक आप लोगों ने मेरा संपूर्ण इतिहास का मास्टर वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो उसको भी जाकर एक बार अवश्य देख लें। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है इसमें, वास्तुशास्त्र की किस रचना में विविध प्रकार की नावों के निर्माण का उल्लेख मिलता है? वास्तुशास्त्र की किस रचना में विविध प्रकार की नावों के निर्माण का उल्लेख मिलता है? दिया है समरांग सूत्रधार या युक्तिकल्प तरु या अपराजित पृच्छा या मानसार। तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, युक्तिकल्प तरु में। क्वेश्चन नंबर दो है, पूर्व मध्यकाल में स्वर्ण सिक्कों के विलुप्त हो जाने के पश्चात उत्तर भारत के किस शासक ने सर्वप्रथम उन्हें प्रारंभ करवाया? दिया है भोज परमार या प्रतिहार महेंद्रपाल या पृथ्वीराज तृतीय चहमान या गांगदेय कलचुरी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, गांगदेय कलचुरी ने। क्वेश्चन नंबर तीन है, मुस्लिम लेखक किस राजपूत राजा को इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु कहते हैं? पृथ्वीराज तृतीय, जयचंद्र, मिहिर भोज या धंग को। तो ये कहा जाता है किसको? मिहिर भोज को। यानी मुस्लिम लेखक जो है किस राजपूत राजा को इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु बताया, तो वह है मिहिर भोज को। ये प्रतिहार शासक थे मिहिर भोज। क्वेश्चन नंबर चार है, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर हिंदू देवी लक्ष्मी, हिंदू देवी लक्ष्मी का अंकन मिलता है? इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक, महमूद गजनवी या मोहम्मद गोरी। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, मोहम्मद गोरी।
तो पृथ्वीराज तृतीय के सिक्कों को जो है अपने नाम से ये मोहम्मद शाम के नाम से पुनर्अंकित करवाया था मोहम्मद गोरी ने, और उस पर लक्ष्मी के चित्र भी अंकित होता था, तो लक्ष्मी का चित्र भी अंकित रहने दिया वैसे ही जो पृथ्वीराज चौहान के सिक्कों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सिक्कों पर उमदत उल निस्वा का विरुद्ध धारण किया था? निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सिक्कों पर उमदत उल निस्वा का विरुद्ध धारण किया था? तो कौन सा सुल्तान था? बलबन, रजिया, फिरोज तुगलक या अलाउद्दीन खिलजी? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी, रजिया। कौन थी? रजिया। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में आदर्श मुसलमान शासक के गुणों का उल्लेख किया गया है? तो कौन सा ग्रंथ है? ताज उल मासिर या तबकात नासरी या फतवा जहांगीरी या खजाइन उल फुतूह? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, तबकात नासरी में। तबकात नासरी ये मिनहाज सिराज की जो है रचना है। तो इसमें जो है आदर्श मुस्लिम शासकों के गुणों का व्याख्या किया गया स्पष्ट रूप से। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित किस सल्तनत के शासक ने प्रशासन में स्वयं घूसखोरी को प्रोत्साहित किया था? स्वयं घूसखोरी को प्रोत्साहित किया था बलबन, जलालुद्दीन, फिरोज तुगलक या इब्राहिम लोदी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C, Firoz Tughlaq. Question number आठ है, विभिन्न सुल्तानों द्वारा निर्मित विभिन्न विभागों के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म असत्य है? दिया दीवान मुस्तखराज, दीवान अमीर कोही, मोहम्मद बिन तुगलक, मुस्तखराज ये तो सुमेलित है, ये भी सुमेलित है मोहम्मद तुगलक, दीवान खराज फिरोज तुगलक ये भी सही सुमेलित है। इसके बाद दिया है दीवान रियासत बलबन, ये वाला इसमें गलत है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, क्योंकि इसे पूछा कौन सा युग्म असत्य है तो डी वाला जो है गलत है। हाँ, दीवान रियासत का जो है इसकी स्थापना या संस्थापक अलाउद्दीन खिलजी था। क्वेश्चन नंबर नौ है, अमीर सादा की नियुक्ति करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? अमीर सादा की नियुक्ति करने वाला अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक? तो अमीर सादा की नियुक्ति करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? तो प्रथम सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक। क्वेश्चन नंबर दस है, नीचे दी गई कूट को सम्मिलित कीजिए।
तो इसमें सम्मिलित करना है कौन किससे संबंधित है। दिया है टटनम पटनम, तो ये जो है किससे संबंधित है? ये सुनार से संबंधित है। इडाई पटनम, तो ये जो है मछुआरे से संबंधित है। बीरीपीड, ये जो है बीरीपीड जो शब्द है यह शिकारियों से संबंधित है। अरिमीन कासु, तो ये जो है गड़ेरियों द्वारा चुराया जाने वाला कर था। डी वाला से फोर सही सुमेलित। इस प्रकार ये सुमेलित है। ये सब संगम काल के हैं शब्द और उससे अर्थ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, सुमेलित करना है एक तरफ विदेशी यात्री एक तरफ देश। अब्दुल रजाक किस देश का यात्री था? अब्दुल रजाक ईरान का था। ईरान या फारस ऐसे भी दे सकता है, या मध्य एशिया कुछ भी दे सकता है, तीनों एक ही नाम है। ईरान एशिया माइनर भी दे सकता है, मध्य एशिया भी दे सकता है, फारस भी दे सकता है। निकोलो कोंटी, निकोलो कोंटी कहाँ का था? इटली का। फर्नाओ नुनीज ये कहाँ का था? फर्नाओ नुनीज ये था पुर्तगाली। इब्न बतूता कहाँ का था? मोरक्को का। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कथन और कारण से है इसमें दिया है। इसमें देवदासी प्रथा का प्रचलन विजयनगर साम्राज्य में हुआ था। कारण दिया है दक्षिण भारतीय मंदिरों से संबंध नृत्यांगनाएं सम्मान की दृष्टि से देखी जाती थी। तो इसमें तो देखिए आर सही है लेकिन ए गलत है। देवदासी प्रथा का विजयनगर साम्राज्य में प्रचलन नहीं था। तो इसमें आंसर हो जाएगा सी, ये सही, ए गलत, डी होगा इसमें, ये गलत है, आर सही है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, निम्नलिखित दोनों कथनों पर विचार करना और विषय के उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है, यहाँ पर सही ढूंढना। दिल्ली के सुल्तानों ने जीतल नामक ताम्र के सिक्के प्रचलित किए, ये तो सही है। दूसरा है विजयनगर के शासकों ने जीतल नामक ताम्र के सिक्के प्रचलित किए, ये भी सही है इसमें। तो इसका आंसर हो जाएगा ये एक और दो सत्य है, दोनों सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, बाबर द्वारा भारत में प्रशासनिक सुधार न करने के निम्नलिखित कारणों में से कौन सही नहीं है? कौन सही नहीं है ये पूछ रहा है इसमें। देखिए इसमें आंसर हो जाएगा ए, उसके द्वारा काबुल में किए गए सुधार, सुधार अलोकप्रिय थे एवं वहाँ उसे इसी कारण विद्रोह का सामना करना पड़ा था। तो ये वाला इसमें सही नहीं है। इसके अलावा बी सी डी ये सब सही है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, जहांगीर के काल में यूरोपीय चित्रकला तकनीकी एवं शैली ने मुगल चित्रकला को प्रभावित करना शुरू कर दिया था। निम्नलिखित यूरोपीय विशेषताओं में से कौन एक ऐसी थी जिसका अनुसरण मुगल भारत में नहीं किया गया? तो मुगल भारत में नहीं किया गया था तो वो था त्रिआयामी चित्रांकन। ये वाला इसमें आंसर होगा त्रिआयामी चित्रांकन।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, सुमेलित करने के लिए, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। फरवरी सोलह सौ अंठावन में बहादुरगढ़ का युद्ध हुआ था। फरवरी सोलह सौ अंठावन में बहादुरगढ़ का युद्ध हुआ था। अप्रैल सोलह सौ अंठावन में धर्मत का हुआ था। जून में जो है सामूगढ़ का, जून सोलह सौ अंठावन में सामूगढ़ का युद्ध हुआ था। और अप्रैल सोलह सौ उनसठ में देवराई का युद्ध हुआ था। अंतिम और निर्णायक युद्ध हुआ था औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, कथन और कारण से है। कथन दिया है 1636 के पश्चात शाहजहां की दक्षिण नीति सफल रही। कारण दिया है शाहजहां ने काफी समय तक दक्षिण में व्यतीत किया तथा उसे दक्षिण का व्यक्तित्व, अनुभव एवं ज्ञान था। ये पूछ रहा है इसमें, तो ए आर दोनों से आर की सही व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए सही है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, दिया है कुल मनसबदारों में हिंदू मनसबदारों का प्रतिशत किस मुगल बादशाह के अधीन बत्तीस था, यानी बत्तीस प्रतिशत था, और यह समस्त मुगल काल का अधिकतम प्रतिशत था। औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर या अकबर के समय। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, औरंगजेब के समय। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कथन कारण से दिया है कथन इसमें औरंगजेब ने मुगल दरबार में संगीत को निषिद्ध कर दिया था। ये तो सही है, संगीत निषिद्ध किया था अपने दरबार में। कारण है मनोरंजन के लिए उसके पास समय नहीं, ये गलत है। तो इसमें आंसर हो जाएगा सी आपका, यानी ए सही है आर गलत है। देखिएगा सी कूट ऐसे दिया है, ए सही है किंतु आर गलत है। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से कौन फ्रांसीसी यात्री सोलह सौ चौंसठ में मुगल दरबार में उपस्थित थे? दिया है ट्रेविनियर, वर्नियर, ठैटनाट, मनुची। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रांसीसी यात्री थे, चौंसठ में मुगल दरबार में आए थे, ये पूछ रहा है इसमें। इसमें जो है मनुची नहीं था, इसके बाद ट्रेवनियर, वर्नियर, ठैटनाथ ये सब, तो सी वाला इसका आंसर सही होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित मुगल बादशाहों के युग में से किस युग में अपने प्रमुख सदरों को अपदस्थ किया था? दिया है हुमायूं अकबर, जहांगीर, अकबर जहांगीर, अकबर शाहजहां, अकबर औरंगजेब। इसका आंसर हो जाएगा सी, अकबर और शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कथन और कारण से कथन दिया इसमें मुगल बादशाहों ने खलीफा के स्तर को इस्लामी विश्व के सर्वोच्च अधिकारी के रूप में नहीं स्वीकारा। कारण दिया है खलीफा मिस्र के शासक का बंदी था एवं उसका अभिप्राय था कि मिस्र के शासक की तुलना में मुगल बादशाह का स्तर निम्न है। तो इसमें देखिए आंसर हो जाएगा ए सही है, इसमें भी आर गलत है, सी इसका आंसर हो जाएगा बाईस का। क्वेश्चन नंबर तेईस है, ये भी कथन ही कारण से है। दिया है मुगल कालीन भारत के सभी उद्योगों में वस्त्र उद्योग सर्वाधिक महत्वपूर्ण था। कारण है सूती वस्त्रों का निर्यात भारत में विदेशी मुद्रा प्राप्ति का प्रमुख स्रोत था। तो इसमें देखिए ए सही है और आर भी सही है और व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए आर दोनों सही, आर की सही व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, कथन कारण से ये भी है, मुगल काल में त्रिधात्विक मुद्राएं प्रचलन में थी। कारण दिया है स्वर्ण मोहर, चांदी के रुपए और तांबे के दाम आपसी विनिमय राज्य द्वारा निर्धारित होता था। तो ए आर दोनों सही रहे, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला। चलिए इसको सुमेलित करते हैं। फ्रांसिस्को पेलसॉल्ट, तो ये है रीमेंट्री, ए का इसमें फोर सही है। एडवर्ड टेरी, the a voyage to East Indies, Niccolo Manucci, ये है स्टोरिया दो मोगोर। विलियम फास्टर, तो ये है अर्ली ट्रेवल्स इन इंडिया। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।